ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको पुत्र धन प्राप्ति का साधारण सा उपाय बताऊंगा। 10 नवंबर छठ पूजा, जिसमें भगवान सूर्य देव की पूजा की जाती है, जिसे सूर्य छठ पूजा भी बोलते हैं। इस पर्व में उगते हुए सूर्य और अस्ताचल सूर्य को अर्घ दिया जाता है। साल का यह ऐसा पर्व है जो विशेष पवित्र है और जिसमें विशेष रूप से प्रधान देवता के रूप में भगवान सूर्य देव की आराधना की जाती है। छठी मैया की आराधना की जाती है, जो माता दुर्गा का ही रूप है। छठी मैया प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करती हैं, अपने सभी साधकों की मनोकामना पूरी करती हैं। सूर्य भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है, जिससे पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद मिलता है। व्रती 36 घंटे तक, यानी 3 दिन का यह पर्व होता है, 3 दिन का यह व्रत होता है। विशेष ही नियम होते हैं, बिना सिला हुआ वस्त्र पहनते हैं, साथ ही नियमों का पूरा पालन किया जाता है। जमीन पर सोना, लहसुन, प्याज, तामसिक भोजनों का बिल्कुल त्याग कर देना, शाकाहारी भोजन करना विशेष महत्व है, विशेष रीति रिवाज है इस पर्व की। लेकिन सबसे मेन बात है भगवान सूर्यदेव को अर्घ देना। जब आप भगवान सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हो तो लोटे में कुछ चीजें जरूर डाल लेनी चाहिए। व्रत करने वाले को तो नियम पता ही होता है, वो तो डालते ही डालते हैं। साथ ही जो व्रत नहीं कर रहे अपनी मनोकामना के लिए, वह भी भगवान सूर्यदेव को अर्घ देते समय निम्न बातों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। इसमें अस्ताचल सूर्य को अर्घ दिया जाता है, फिर उदय सूर्य को, यानी ब्रह्म सुबह के समय जब सूर्य लालमा में होते हैं, उदय होते हैं, तब अर्घ दे करके व्रत खोला जाता है। तो जब आप सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हो तो उस समय विशेष रूप से बात का ध्यान रखेंगे कि जो व्यक्ति नदी या तालाब पर भगवान सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हैं वो तो एक अलग बात है, लेकिन जो घर पर सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हैं तो बहुत से लोग होते हैं भगवान सूर्यदेव को अर्घ देते हैं, जो जल है वो पैरों पर आता रहता है, यानी जिस जल से अर्घ देते हैं वो जमीन पर गिरता है, फिर उसके छींटे पैरों पर आते हैं, तो वह छींटे पैरों पर नहीं आने चाहिए। जब आप अर्घ दे रहे हो, सूर्यदेव को अर्घ देते समय इस बात का ध्यान रखें। दूसरा, जब सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हो तो जल की धारा में होकर के भगवान सूर्यदेव के दर्शन आपको करने हैं। लोटे में आपको 2-3 चीजें डालनी है। जिस लोटे से आप अर्घ दे रहे हैं, सबसे पहला महत्व है कि जल में दूध जरूर डालना है। दूध, शक्कर, चावल, दूध, शक्कर, चावल, ये 3 चीज आपको डालनी है और साथ ही डालना है गाय का थोड़ा सा घी उस लोटे में। फिर उससे आपको ओम सूर्याय नमः, भास्कराय नमः, आदित्याय नमः आदि मंत्रों को बोलते हुए भगवान सूर्यदेव को अर्घ देना है। जब भगवान सूर्यदेव को अर्घ दे रहे हो तो इन मंत्रों का जाप करें और ये चीजें उस लोटे में डालें अपनी मनोकामना बोलते हुए। फिर आप एक दीपक भगवान सूर्यदेव की तरफ मुख करके दीपक का जला दें।
इतना प्रभाव है इसका कि आपकी मनोकामना बहुत ही जल्दी पूरी होगी। इसमें सूर्यदेव की पूजा का विशेष महत्व है। जो व्यक्ति इन दिनों में भगवान सूर्यदेव की आराधना करते हैं, अर्घ देते हैं, वैसे तो प्रतिदिन भगवान सूर्यदेव को अर्घ देना चाहिए, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो यह तीन दिन का पर्व है जो बहुत ही अच्छा है। दस दिन को विशेष रूप से छठ पूजा होगी, उससे पहले ये पर्व जो है प्रारंभ हो जाएगा। तीन दिन का ये पर्व चलता है। नहाय खाए व्रत, खरना, फिर उसके बाद में छठी की पूजा, सप्तमी को पारण होता है इसका। भगवान सूर्यदेव सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं, साथ ही भगवान शिव का आशीर्वाद भी आप सभी को प्राप्त होगा।